भारतीय नारी ने अंग्रेजों की गोलियों के आगे झुकने नहीं दिया तिरंगा, पति की शहादत के बाद भी नहीं डिगे कदम।
भारतीय नारी किसी भी समय अपनी परिचय के लिए मोहताज नहीं थी। एक समय था जब भारत में काफी पर्दा प्रथा था। ये आजादी के पहले की बात है। घर से किसी भी औरत को निकालना या बाहर जाना सख्त मना था। आज हम उसी भारतीय नारी की बात करेंगे जिसकी वीरांगना और देश के प्रति अपनी क्रांतिकारी बलिदान को सुनकर आपका अपना सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। उस भारतीय नारी का नाम था तारा रानी श्रीवास्तव, जो अपने कम उम्र में ही ब्याह दी गई। तारा रानी का जन्म बिहार के सारण जिला में हुआ था। तारा रानी श्रीवास्तव का विवाह फुलेंदु बाबा से हो गया था। फुलेंदु बाबू एक स्वतंत्रता सेनानी थे। महात्मा गांधी को बहुत मानते थे, उनकी शिक्षा का अनुसरण करते थे। उन दिनों वह अंग्रेजों के खिलाफ जुलूस निकाला करते थे। यही वजह रही कि तारा रानी श्रीवास्तव के अंदर आजादी की ललक उनके पति से ही मिली। हालांकि इनका नाम किसी भी स्कूल के किताबों में और बाकी जगहों में नहीं है, लेकिन मैं बहुत ही खोज के बाद ये संदेश आप तक पहुंचा रहा हूं। तारा रानी श्रीवास्तव जैसी भारतीय नारी बिरले ही मिलती है। बात उन्नीस सौ बयालीस की है जब भारतीय अपनी आजादी के लिए सब कुछ दांव पर लगा रहा था। फुलेंदु बाबू भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी के साथ थे और तारा रानी भी कदम से कदम मिलाकर चल रही थी। सिवान के थाने में तिरंगा लगाना था, तभी वहां अंग्रेजों ने पूरी भीड़ पर लाठी चार्ज किया, लेकिन तारा रानी और फुलेंदु बाबू झंडा बुलंद कर चल रहे थे। जब गोरों ये भीड़ नहीं दबा सके तो गोली चार्ज कर दिए। काफी भगदड़ मच गई। फुलेंदु बाबू को गोली लग गई और वो जख्मी हो गए। लेकिन ये वीरांगना तारा रानी ने जब देखा कि मेरा पति घायल हो गया तो अपने साड़ी को फरकर अपने पति का मलहम पट्टी की ओर जो झंडा फुलेंदु बाबू के हाथों से गिर रहा था उसे पकड़कर आगे चली गई। यही नहीं, वो जाकर झंडा को लगा कर ही दम ली। हालांकि जब वो वापस आई तो उनके पति की मृत्यु हो गई थी। ऐसी भारतीय नारी जिसके अपने अंदर आजादी का लाभ जल रहा था, अपने पति को छोड़िए तिरंगा को गिरने नहीं दी। जिस समय तारा रानी के अंदर देश की आजादी के लिए कुछ कर गुजरने की चाह पनप रही थी, उस वक्त महिलाओं के प्रति बहुत ही बंदिश थी। उन्हें चार दीवारी के अंदर कैद रखा जाता था और महिलाओं को बाहर आजादी से घूमने की छूट नहीं थी। लेकिन तारा रानी ने इन सभी पाबंदियों को किनारे कर देश की आजादी के लिए निकल पड़ी। तारा रानी की सोच ही अलग थी। तारा रानी ने अपने साथ कई महिलाओं को इकट्ठा किया, प्रोत्साहित किया और महात्मा गांधी के संदेश को जन जन तक पहुंचने की कोशिश की। ये घटना बारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस की है।